नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है नौ जून शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने चुनावी साल में सचिन पायलट से खींचतान खत्म करके एकजुटता का दावा किया है। गहलोत ने अपने बारे में चल रहे सियासी धारणाओं के बारे में भी नए खुलासे किए हैं। गहलोत ने किसी जमाने में सियासी कॉम्पिटिटर रहे सीपी जोशी को अपनी कमजोरी बताया है। साथ ही परसराम मदेरना की जगह खुद सीएम बनने की धारणा को गलत बताते हुए दावा किया है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में वे मुख्यमंत्री के दावेदार ही नहीं थे। गहलोत ने एक इंटरव्यू में कहा कि एक गलत परसेप्शन बन गया है कि मैं अध्यक्ष नहीं बनना चाहता था, मुख्यमंत्री बने रहना चाहता था, इसलिए 25 सितंबर को सब मेरे द्वारा ही प्रायोजित था। पायलट से पहली बार मुलाकात के सवाल पर गहलोत ने कहा, जब सचिन ढाई साल के थे तब मैं उनके यहाँ पहली बार गया था। ये ढाई साल की उम्र उन्होंने मुझे बताई। मल्लिकार्जुन खड़गे के घर बैठक में हम आपस में मिले, तब ये बात चल पड़ी। तब उन्होंने ये ढाई तीन साल की उम्र में मिलने वाली बात बताई। साल 1980 में राजेश पायलट और मैं साथ में संसद में घुसे थे, तब से हमारा एक दूसरे के घर आना जाना है। ऐसी क्या बात है। मिस वर्ल्ड 2023 इस बार भारत में होगा। ये जानकारी मिस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ने दी है। प्रतियोगिता में 130 देशों की सुंदरियां भाग लेंगी। एक महीने तक चलने वाली इस प्रतियोगिता का फाइनल राउंड नवंबर दिसंबर में होगा। ये दूसरा मौका है जब भारत को मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की मेजबानी मिली है। पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में भारत में इस प्रतियोगिता का आयोजन हुआ था। मिस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन की चेयरपर्सन और सीईओ जूलिया मार्ले ने गुरुवार को दिल्ली में कहा, मुझे ये बताते हुए बेहद खुशी हो रही है कि मिस वर्ल्ड का इकहत्तरवां एडिशन भारत में होगा। मैं तीस साल की थी जब भारत आई थी और तब से मुझे भारत और यहाँ के लोगों से काफ़ी लगाव है। उनके साथ मिस वर्ल्ड 2022 कैरोलिना बिलावस्का भी मौजूद रही। राजस्थान में दो करोड़ रिश्वत मामले में निलंबित एएसपी दिव्या मित्तल को राजस्थान हाईकोर्ट से राहत मिली है। हाईकोर्ट की जोधपुर मुख्यपीठ ने दिव्या मित्तल की गिरफ्तारी पर रोक के आदेश जारी किए हैं। हाईकोर्ट जस्टिस नुपुर भाटी की अवकाशकालीन एकल पीठ में याचिका पर सुनवाई हुई, जिसमें हाईकोर्ट ने गिरफ्तारी पर रोक के आदेश दिए। दिव्या मित्तल की ओर से एडवोकेट नमन मोहनोत ने पक्ष रखा। पब्लिक प्रोसिक्यूटर श्रवण बिश्नोई ने बहस के दौरान कई तर्क दिए, जबकि एडवोकेट मोहनोत ने बचाव में तर्क दिए। दोनों पक्षों की सुनवाई के बाद जस्टिस नुपुर भाटी ने कहा कि सिर्फ एफआईआर से आरोप तय नहीं किया जा सकता और गिरफ्तारी पर रोक के आदेश जारी किए। दिल्ली में गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के ईस्ट दिल्ली कैंपस का उद्घाटन करने के दौरान उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को हाथ से पीछे कर दिया। जैसे ही शिलापट के उद्घाटन के लिए केजरीवाल आगे आने लगे तो वीके सक्सेना ने उन्हें हाथ से इशारा करके पीछे हटने को कहा। हालांकि दोनों ने साथ में उद्घाटन किया। उद्घाटन के बाद जब केजरीवाल ने समारोह में भाषण देना शुरू किया तो वहां मौजूद भाजपा कार्यकर्ता मोदी मोदी के नारे लगाने लगे। केजरीवाल ने भाषण रोक कर कहा, मेरा आप सबसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि मेरी पाँच मिनट बात सुन लीजिए, अगर मेरी बात अच्छी ना लगे तो छोड़ देना। हालांकि नारे लगाने वाले नहीं माने।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार ने पिछले साढ़े चार वर्षों में शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल, सड़क तंत्र, बिजली, कृषि और सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्रों में निरंतर महत्वपूर्ण फैसले लिए हैं। प्रदेश के चहुमुखी विकास के लिए कोई कमी नहीं रखी जा रही है। शांति, सद्भाव और भाईचारा ही विकास के आधार हैं। इसलिए प्रदेश में सांप्रदायिक सौहार्द एवं एकजुटता बनाए रखने के लिए राज्य सरकार निरंतर प्रयासरत है। गहलोत गुरुवार को मुख्यमंत्री निवास पर रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र से आए प्रतिनिधि मंडल को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रदेश भर में महंगाई राहत कैंप लगाए जा रहे हैं, इससे आमजन पर महंगाई का बोझ कम हुआ है। उन्होंने कहा कि इन शिविरों के माध्यम से दस योजनाओं के द्वारा लोगों को अधिकतम राहत पहुंचाई जा रही है। इस साल के अंत में होने वाले राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा और कांग्रेस ने तैयारियां शुरू कर दी है। उम्मीदवारों के चयन को लेकर फिलहाल दोनों ही दलों ने अभी अपने पत्ते पूरी तरह से नहीं खोले हैं, लेकिन कांग्रेस प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा के एक बयान के बाद से कई दावेदारों की दावेदारी मुश्किल में आती दिख रही है। कांग्रेस प्रदेश प्रभारी रंधावा प्रदेश के दौरे पर हैं और लगातार मैराथन बैठकें कर संगठन को मजबूत करने के साथ ही चुनावी रणनीति पर काम कर रहे हैं। प्रदेश भर से पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं से मुलाकात भी हो रही है। इन सब के बीच में रंधावा के एक बयान ने कई टिकट दावेदारों की बेचैनी बढ़ा दी है। दरअसल रंधावा ने बयान दिया था कि लगातार दो बार चुनाव हार चुके प्रत्याशियों को फिर से टिकट देने के बारे में इस बार सोचना पड़ेगा। मौसम विभाग ने 16 मई को बताया था कि केरल में मानसून के 4 जून को दस्तक देने के आसार हैं, लेकिन यह अनुमानित समय से करीब चार दिन की देरी से आया। मानसून के आगे बढ़ने के लिए परिस्थितियां अनुकूल हैं। मौसम विज्ञान विभाग ने एक बयान जारी कर ये जानकारी दी। बयान में कहा गया है कि दक्षिण पश्चिमी मानसून दक्षिण अरब सागर के शेष हिस्सों और मध्य अरब सागर के कुछ हिस्सों, पूरे लक्षद्वीप क्षेत्र, केरल के अधिकांश हिस्सों, दक्षिण तमिलनाडु के अधिकांश हिस्सों और पूर्वोत्तर बंगाल की खाड़ी में आगे बढ़ गया है। राजस्थान के शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला गुरुवार को जयपुर के जवाहर कला केंद्र में चल रहे जूनियर समर कैंप की गतिविधियों का अवलोकन करने पहुंचे। डॉक्टर कल्ला ने इस दौरान बच्चों की ओर से कैंप में सीखी गई कलाओं के आधार पर नाटक, भरतनाट्यम, कथक और तबला वादन जैसी कलाओं पर आधारित प्रस्तुतियों को गहरी रुचि के साथ देखा। उन्होंने बच्चों को बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए बधाई देते हुए प्रेरणादायक संवाद किया और हौसला अफजाई की। अजमेर जिला कलेक्टर भारती दीक्षित गुरुवार को सेंट्रल जेल पहुंची और जेल का निरीक्षण किया। जिला कलेक्टर के द्वारा जेल की सुरक्षा और बंदियों के लिए किए जा रहे नवाचार को लेकर जेल अधीक्षक सुमन मालीवाल से जानकारी लेकर व्यवस्थाओं को और बेहतर तरीके से करने के निर्देश दिए गए। जिला कलेक्टर द्वारा बंदियों से चर्चा भी की गई। इस मौके पर बंदियों ने जिला कलेक्टर से पैरोल की सुविधा शुरू करने की मांग रखी। जिला कलेक्टर दीक्षित के द्वारा जेल की सुरक्षा व्यवस्था और जेल में हुए नवाचार को लेकर जेल अधीक्षक सुमन मालीवाल से चर्चा के साथ ही निरीक्षण किया। राजकीय एवं निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन भरे जा सकते हैं। एसएसओ पोर्टल अथवा ई मित्र कियोस्क के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन भरने तथा निर्धारित शुल्क ई मित्र के माध्यम से जमा कराने की अंतिम तिथि 10 जुलाई है।
राजस्थान में हजारों की संख्या में मंत्रालय कर्मचारी मानसरोवर शिप्रापथ से सिविल लाइन स्थित सरकार के मंत्रियों के आवास का घेराव करने पहुंच गए। कर्मचारी संघ के उपाध्यक्ष मुकेश मुदगल का कहना है कि हम पिछले सात दिनों से धरने पर बैठे हैं, लेकिन सरकार की कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। अब यदि सरकार ने हमारी बातें नहीं मानी तो आंदोलन और उग्र किया जाएगा। आज हमने हजारों की संख्या में मंत्री महेश जोशी के घर का घेराव किया। इसके साथ ही आरटीडीसी के चेयरमैन धर्मेंद्र राठौड़ के घर पर पहुंचे हैं। मंत्री जोशी पिछले महीनों धरना स्थल पर पहुंचे थे और पंद्रह दिन से चल रहे अनशन को सरकार से वार्ता के आश्वासन पर खत्म करवाया था, लेकिन उसके बाद भी गुरुवार तक किसी तरीके की सरकार की ओर से कोई फैसला नहीं आया। कर्मचारियों ने बताया कि 2018 में हजारों मंत्रालय कर्मचारी इसी तरीके से शिप्रापथ मानसरोवर पर धरना दे रहे थे। पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं टोंक विधायक सचिन पायलट ने अपने निर्वाचन क्षेत्र टोंक में विभिन्न विकास कार्यों के लिए विधायक स्थानीय विकास कोष से एक करोड़ नब्बे लाख रुपए की स्वीकृति जारी की है। कांग्रेस के निवर्तमान जिलाध्यक्ष लक्ष्मण चौधरी गाता ने बताया कि सचिन पायलट ने टोंक शहर में राजकीय कॉलेज के सामने सिटी पार्क निर्माण कार्य के लिए एक करोड़ रुपए, तहसील कार्यालय परिसर में प्रतीक्षालय कक्ष निर्माण कक्ष के लिए पंद्रह लाख रुपए, रजबन में सामुदायिक भवन निर्माण के लिए दस लाख रुपए, काली पलटन में सामुदायिक भवन निर्माण के लिए दस लाख रुपए स्वीकृत किए थे। कांग्रेस ने रबी की फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा को ढोंग करार देते हुए कहा है कि सरकार घोषणा तो बड़े धूमधाम से करती है, लेकिन उन दामों पर फसलों की खरीद नहीं की जाती है। कांग्रेस महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला ने गुरुवार को यहां पार्टी मुख्यालय में संवाददाता सम्मेलन में कहा कि रबी फसलों के लिए एमएसपी की कागजी घोषणा तो कर दी है, लेकिन उसे जमीन पर नहीं उतारा जाता है। इस सरकार में घोषणा तो बड़े धूमधाम से होती है, पर उन दामों पर फसलों की खरीद नहीं होती। राजस्थान में कोटा के जिला प्रशासन ने औद्योगिक संस्थानों को आपात स्थिति से निपटने की कार्ययोजना तैयार कर 15 जून तक भिजवाने के निर्देश दिए हैं। जिला संकट स्थिति समूह की बैठक गुरुवार को अतिरिक्त कलेक्टर बृजमोहन बैरवा की अध्यक्षता में आयोजित की गई। उन्होंने निर्देश दिए कि सभी औद्योगिक संस्थान किसी भी संकट या आपदा से निपटने के इंतजाम पुख्ता करें तथा समय समय पर इनका परीक्षण, मॉक ड्रिल इत्यादि करवाएं। उन्होंने निर्देश दिए कि सभी संस्थान पंद्रह जून तक आवश्यक रूप से ऑफ साइड इमरजेंसी प्लान का अपडेशन करके अनुमोदन के लिए जिला कलेक्टर को प्रेषित करें ताकि इसकी समीक्षा की जा सके। देवनगरी दौसा को एक बार फिर फुटबॉल का फीवर चढ़ेगा। इसके लिए जय भवानी स्पोर्ट्स क्लब द्वारा पंद्रह दिवसीय डे नाइट अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किया जा रहा है। क्लब के इकसठवें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में आयोजित हो रहा फुटबॉल टूर्नामेंट 10 जून को शुरू होकर 14 जून तक चलेगा। इसमें नेपाल व भूटान समेत कई राज्यों की नामचीन टीमें शामिल होंगी। टूर्नामेंट अध्यक्ष लोकेश शर्मा ने बताया कि फुटबॉल के महासंग्राम में सार्क देश नेपाल, भूटान व भारत की नामचीन टीमें पंजाब, दिल्ली, मुंबई, लखनऊ, हरियाणा, राजस्थान, नाइजीरियन इलेवन और मेजबान भवानी क्लब सहित नौ टीमें भाग लेंगी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।